हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बहुत ही सिंपल तरीके से कि किसी भी साइज के Steel Plate ka weight आप कैसे निकाल सकते हैं, चाहे वो प्लेट हो चाहे वो स्लैब हो। तो इसके लिए सबसे पहले चाहिए आपको प्लेट के डायमेंशंस। तो प्लेट का लेंथ, विड्थ और थिकनेस ये तीनों चाहिए। फॉर एग्जांपल, हमारे पास एक प्लेट है जिसका लेंथ है 2 मीटर, विड्थ है 1.5 मीटर और उसका थिकनेस जो है वो 20 एम एम है। तो अब मैं बता रहा हूँ आपको बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला जिसे आप आसानी से याद भी रख सकते हैं। फॉर्मूला है length multiply by width multiply by thickness multiply by 7.8 divided by 1000। 7.8 gram पर सेंटीमीटर क्यूब ये स्टील की डेंसिटी होती है। यहाँ पर आपको ये सिर्फ एक चीज़ को ध्यान देना है और वो है आपका यूनिट। यहाँ पर जो लेंथ है, विड्थ है और थिकनेस है, इन तीनों को आपको सेंटीमीटर में रखना है। तो चलिए फॉर्मूला में पुट करते हैं। लेंथ हमारा 2 मीटर है, 2 मीटर को अगर हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो वो आ जाएगा 200 सेंटीमीटर। विड्थ है वैसी 1.5 मीटर, तो सेंटीमीटर में आ जाएगा 150 सेंटीमीटर। थिकनेस जो है वो है ट्वेंटी एम एम, अगर उसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो वो आ जाएगा 2 सेंटीमीटर। तो जब हम इसे सॉल्व कर रहे हैं हमारे पास आंसर आ रहा है 468 और ये 468 केजी में है, यानी कि आपका जो Steel Plate है इस साइज का, उसका जो वेट रहेगा वो 468 किलोग्राम रहेगा। ठीक इसी तरह से आप किसी भी साइज के Steel Plate का और स्लैब का वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको किसी भी साइज़ के प्लेट का वेट कैलकुलेट करना आना चाहिए। इनफैक्ट अगर आप एक फैब्रिकेशन जॉब में हैं तो ये मस्ट है आपके लिए, और इसके साथ ही हो सकता है कभी इंटरव्यू में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछ दिया जाए, आपको कैलकुलेट करके निकालने कहा जाए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर 1% भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।